गुड मॉर्निंग बच्चों। Mission Shikshan Samvad के पढ़ाई से प्रतियोगिता तक के इस वीडियो में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में बच्चों आपने ब्याज से संबंधित महत्वपूर्ण फॉर्मूलाज को जाना था कि आखिर ब्याज क्या है और उसके कुछ प्रश्नों को जाना था। आज इस वीडियो में बच्चों हम लोग ब्याज से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जानेंगे। बच्चों आज के सवाल शुरू करने के पहले एक कॉन्सेप्ट आपको बस मैं थोड़ा बताना चाहूँगा जो मैं सभी क्वेश्चंस में अप्लाई करूँगा डायरेक्ट। आपको पता है बच्चों पिछले वीडियोस में आपने जाना है कि साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ होता है। इसे अगर इंग्लिश में हमें लिखना है तो simple interest S I is equal to principal P into rate R into time T by hundred होता है। मतलब कि अगर आपको आसानी से अगर याद करना हो, ये देखिए थोड़ा सा ज़्यादा समय ले रहा है तो हम ऐसा याद कर सकते हैं S I is equal to P R T by hundred, तुरंत हमने बोल दिया, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ये फॉर्मूला बेसिक जो हमला फॉर्मूला है साधारण ब्याज का वो ये है, आपको याद है, ठीक है। तो सवाल में क्या होगा कि बेसिक सवालों में कभी-कभी डायरेक्ट साधारण ब्याज देता, कभी-कभी आपको मूलधन निकालने बोल देगा, कभी-कभी आपको बच्चों यहाँ पे दर निकालने बोल देगा और कभी-कभी समय निकालने बोल देगा। तो आप इसको डायरेक्ट कैसे करेंगे, हम क्रॉस मल्टीप्लाई का नियम हमेशा लगाएँगे बच्चों। क्रॉस मल्टीप्लाई में आप इस चीज़ को देखिए चेंज करके इधर से लिख सकते हैं P R T by hundred equal to S I, ठीक है, क्योंकि एक दूसरे से बराबर है तो हम इसको पलट के लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको इसमें कोई कोई भी चीज़ निकालना हो, अगर समय निकालना है तो आप समय को अकेला कर दीजिए और बाकी चीज़ें क्रॉस मल्टीप्लाई करके ऊपर और नीचे ले जाइए। सौ ऊपर ले जाएँगे, एस आई के साथ ये गुणा हो जाएगा साधारण ब्याज के साथ, और बाकी दो चीज़ें जो टी के साथ गुणा थी पी और आर, मूलधन और दर, वो आ जाएँगे नीचे की तरफ। तो बच्चों इस तरह से देखिए समय निकल गया। वैसे ही बच्चों अगर आपको मान लीजिए यहाँ पे दर आर निकालना है तो आर को आप अकेला कर दीजिए, फिर इस साधारण ब्याज के साथ हम सौ को गुणा कर देंगे और दर को छोड़ के जो बाकी दो संख्याएँ हैं पी और टी वो नीचे की तरफ आ जाएँगे। इस तरह से हम बच्चों अलग-अलग चीज़ों को जो भी सवाल में पूछ रहा हो तो हम मूलधन या दर या समय या हम साधारण ब्याज को निकाल सकेंगे आसानी से। सभी फॉर्मूला हमें याद करने की ज़रूरत नहीं है कि समय बराबर ये होता है, दर बराबर ये होता है या मूलधन बराबर ये होता है, ये फॉर्मूला हमें अलग से याद करने की आवश्यकता नहीं है। बस आप एक फॉर्मूला याद रखिए, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ या S I is equal to P R T by hundred. पहला प्रश्न बच्चों आपको दिख रहा होगा, सुमित अपने दोस्त राहुल को सिक्स परसेंट प्रतिवर्ष की दर से सात हज़ार पाँच सौ का उधार देता है। यदि राहुल उधार आठ वर्ष बाद चुकता करता है तो साधारण ब्याज कितना होगा। जैसा आपने बच्चों सवाल में देखा, यहाँ पे जो मूलधन है या प्रिंसिपल अमाउंट पी है वो है सात हज़ार पाँच सौ और जो दर दी गई है आर, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में रेट कहेंगे, वो है सिक्स परसेंट और समय जो है वो टी हमने मान लिया टाइम, तो ये है आठ वर्ष है। तो आपको पता है जो हमारा साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है वो होता है P R T by hundred, P R T by hundred, यानी कि मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। तो यहाँ पे देखिए जो जो फिगर्स दी हुई हैं बच्चों उसको हम यहाँ पे डाल दे रहे हैं। यहाँ पे पी यानी कि मूलधन जो है सात हज़ार पाँच सौ है, रेट यानी कि दर जो है वो छः परसेंट है, समय आठ वर्ष दिया हुआ है, टी जो समय है वो आठ वर्ष है बटा सौ। अब हम यहाँ पे बच्चों काट दे रहे हैं, जीरो से जीरो कटा, फिर जीरो से जीरो कटा, तो अगर हम इसे गुणा करते हैं बच्चों तो ये आएगा तीन हज़ार छः सौ रुपये। तो कुल ब्याज जो बच्चों मिलेगा आठ वर्ष में तीन हज़ार छः सौ को मिलेगा। अब आइए बच्चों सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। बच्चों आपको सेकंड क्वेश्चन दिख रहा होगा, निर्वेश खेती के लिए दस हज़ार बैंक से लोन लेता है, बैंक की वार्षिक ब्याज दर सिक्स परसेंट है। यदि निर्वेश नौ महीने में ही लोन चुकाना चाहता है तो बैंक उससे कितना ब्याज लेगा? तो बच्चों जैसा आप देख रहे हैं यहाँ मूलधन जो है प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो दस हज़ार है, जो दर है रेट जो है वो है सिक्स परसेंट और समय जो है समय दिया हुआ है नौ माह। आपने ये भी जाना है कि जो हम लोग फॉर्मूला यूज़ करते हैं P R T by hundred का, तो इसमें हमेशा जो समय होता है वो बच्चों होता है वर्ष में। तो यहाँ तो भाई जो समय दे दिया है नौ माह दिया हुआ है, तो इसे हम क्या करेंगे, समय बदलेंगे। हमें पता है कि एक वर्ष में कितने माह होते हैं, बारह माह होते हैं, ठीक है। तो नौ माह में कितने वर्ष होंगे, इसके लिए हम क्या करेंगे, बारह से इसे भाग कर देंगे। तो नौ बटा बारह, अगर हम बारह से भाग कर देते हैं तो ये वर्ष में बदल जाएगा। तो ये देखें हम, हम देख रहे हैं कि ये तीन से कट रहा है तो तीन से हम काट देंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ गया तीन बटा चार वर्ष। अब हमें सब चीज़ें देखिए बच्चों मिल गई है। अगर हमें ब्याज इसका निकालना है तो हमें मूलधन पता है, दर पता है, समय पता है, सब पता है। तो हम फॉर्मूला फिर से लिखेंगे ब्याज बराबर, ठीक है, या इसको एस आई भी कहते हैं, मैं इंग्लिश वाला ही लिख दे रहा हूँ, एस आई बराबर P R T by hundred. आपका एस आई सिंपल इंटरेस्ट है बच्चों, सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज। तो यहाँ पर जो भी है पी का हम वैल्यू डाल दे रहे हैं बच्चों, पी की वैल्यू है दस हज़ार, दर है छः परसेंट और वर्ष हमारा दिया है तीन बटा चार, ठीक है। तो चार बच्चों ये नीचे आ जाएगा सौ के साथ। अब हम इसे काट दे रहे हैं, दो जीरो दो जीरो यहाँ कटा, फिर दो से काट दे रहे हैं, दो दूनी चार, दो ठीक है छः, फिर हम इसे फिर से दो से काट दे रहे हैं, ये आएगा पचास, ठीक है। अगर हम इसको आपस में गुणा करते हैं तो ये आएगा चार सौ पचास। तो कुल ब्याज उसका आएगा चार सौ पचास रुपये नौ माह में।
बच्चों, प्रश्न नंबर तीन है, किस ब्याज दर से सौ रुपये की राशि दो सौ हो जाएगी यदि समय दस वर्ष का हो? तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो मूलधन है वो दिया हुआ है सौ रुपये, समय दिया है टी जो दिया हुआ है दस वर्ष, और यहाँ बच्चों जो दो सौ हो जाएगी मतलब कि ये मिश्र धन दिया हुआ है हमारा कि कुल कुल कितने पैसे मिलेंगे, मतलब अमाउंट दिया हुआ है, तो दो सौ रुपये कुल मिलेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं बच्चों, साधारण ब्याज जो एस आई होता है वो ए माइनस पी पी होता है, मिश्र धन माइनस मूलधन। तो यहाँ पर देखिए मिश्र धन दिया हुआ है दो सौ रुपये और हमारा मूलधन कितना दिया हुआ है सौ रुपये। तो हमें यहाँ साफ साफ निकल आया कि जो साधारण ब्याज होगा वो होगा सौ रुपये। लेकिन हमें निकालना यहाँ क्या है, यहाँ पूछ रहा है सवाल में किस ब्याज दर से हमें यहाँ पर दर निकालना है, दर यानी कि रेट निकालना है। ठीक है, जो साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है एस आई होता है, वो होता है P R T by hundred. ठीक है, तो यहाँ हम सबकी वैल्यू लिख दे रहे हैं बच्चों। ऐसा ही मतलब कि साधारण ब्याज पहले से पता है सौ रुपये बराबर मूलधन हमारा है सौ रुपये, दर हमें पता नहीं है, और समय जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है दस वर्ष बटा सौ। अब हम यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई का बच्चों नियम अपनाएंगे और हमें आर को अकेला करना है ताकि हम आर की वैल्यू को प्राप्त कर सकें। कुछ समझ में ज़्यादा अच्छे से आएगा। इस चीज़ को मैं इधर और इस चीज़ को उधर लिख दे रहा हूँ, उससे कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, ताकि आप आसानी से इसको समझ सकें। अब देखिए ये आसानी से आप समझ सकेंगे, आर हमें अकेला करना है तो आर को हम अकेला छोड़ दें, ये सौ ऊपर जाके इस वाले सौ से गुणा हो जाएगा बटे ये जो उस आर के साथ संख्याएं जो गुणा हो रही थी वो नीचे की तरफ आ जाएंगी, सौ गुणे दस। अब ये देखिए मैं काट दे रहा हूँ, कितना आया बच्चों उत्तर इसका, दस परसेंट उत्तर आ गया। तो जो हमारा दर होनी चाहिए वो दस प्रतिशत की दर से हमें मिश्र धन दो सौ रुपये कुल प्राप्त होंगे। क्वेश्चन नंबर चार है बच्चों, पचास हज़ार की राशि कितने वर्षों में अस्सी हज़ार हो जाएगी यदि यह छः परसेंट की वार्षिक दर से बढ़े। तो यहाँ प्रश्न के अनुसार आप देख रहे हैं बच्चों कि मूलधन जो दिया हुआ है वो पचास हज़ार दिया हुआ है, दर जो रेट है आर है वो सिक्स परसेंट दिया हुआ है, मिश्र धन यहाँ बच्चों अमाउंट जो है वो अस्सी हज़ार दिया हुआ है। पिछले वाले प्रश्न बच्चों आपको दर निकालना था, इस वाले सवाल में आपको समय निकालना है। तरीका वही रहेगा बच्चों, आपको पता है कि एसआई जो साधारण ब्याज होता है वो होता क्या है, अमाउंट माइनस मूलधन, प्रिंसिपल अमाउंट, मतलब कि मिश्र धन माइनस मूलधन होता है। तो यहाँ पे आपका मिश्र धन दिया हुआ है अस्सी हज़ार रुपये और मूलधन आपका दिया हुआ है पचास हज़ार रुपये। अगर हम इसे घटा देते हैं तो आपका साधारण ब्याज जो है वो निकल आएगा तीस हज़ार रुपये। ठीक है, अब आपको साधारण ब्याज का फॉर्मूला पता है बच्चों, एस आई क्या होता है, एस आई बराबर P R T by hundred. तो हम यहाँ पे सबकी वैल्यू डाल दे रहे हैं जो जो हमें ऊपर से पता है। तो यहाँ पे बच्चों मैं इसको पलट के अभी से लिख दे रहा हूँ, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ P R T by hundred equal to S I. ठीक है, अब इसकी वैल्यू हम डाल दे रहे हैं। हमें पता है मूलधन कितना है, पचास हज़ार है, दर कितना है, सिक्स परसेंट है, समय हमें पता नहीं, समय हमने टी माना हुआ है, छोटा टी बटे हंड्रेड, और हमारा जो एस आई है वो निकला है तीस हज़ार रुपये। तो यहाँ पे फिर हम क्रॉस मल्टीप्लाई का बच्चों नियम अपनाएंगे, ये सौ पर चला जाएगा, जो टी के साथ संख्या है वो नीचे चली जाएंगी। तो आपका टी बराबर क्या होगा, तीस हज़ार गुणे सौ बटे पचास हज़ार गुणे छः। तो हम यहाँ काट दे रहे हैं, देखिए यहाँ चार जीरो हैं, यहाँ पे भी चार जीरो हैं, पूरे पूरे कट गए। फिर थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, फिर टू से काट दे रहे हैं, ये आ गया पचास, ये पाँच से काट दे रहे हैं, यहाँ आ गया दस। तो समय आपका कितना लगेगा बच्चों, दस वर्ष पूरा पूरा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, किसी राशि को दस वर्ष में तीन गुणा करने के लिए सरलतम ब्याज की दर क्या होनी चाहिए। तो यहाँ बच्चों देख सकते हैं कि किसी राशि, किसी राशि दिया मतलब हमें यहाँ पे मूलधन भी नहीं दिया हुआ, तो हमने मूलधन मान लिया है कि स्मॉल पी है। ठीक है, और यहाँ देखिए दर भी नहीं दिया हुआ है, आर भी नहीं दिया हुआ है, तो इसको भी हमने मान लिया आर परसेंट है। समय यहाँ दिया हुआ है, समय जो दिया हुआ है दस वर्ष। और एक और जानकारी दी हुई है कि वह जो राशि है वो तीन गुना हो जाना चाहिए, मतलब कि मिश्र धन दिया हुआ है, हमारा मिश्र धन जो है मूलधन का तीन गुना हो जाना चाहिए। ठीक है, तो मूलधन हमने क्योंकि पी मान लिया है इसलिए हमारा मिश्र धन क्या हो जाएगा, थ्री पी हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखिए साधारण ब्याज आपको पता है कि सिंपल इंटरेस्ट जो हमारा साधारण ब्याज होता है वो होता है A minus P, amount minus principal, मिश्र धन माइनस मूलधन। तो मिश्र धन हमारा देखिए दिया हुआ है थ्री पी और मूलधन हमारा दिया हुआ है पी। अगर हम इसको घटा देते हैं तो क्या उत्तर मिलेगा, टू पी। ठीक है, अब हम अपने साधारण ब्याज का फॉर्मूला लगाएंगे जो हमें पता है। साधारण ब्याज बराबर होता है एस आई बराबर P R T by hundred. अभी से हम इसको चेंज करके लिख देते हैं बच्चों, P R T by hundred equal to S I.
ठीक है, अब हम इसकी वैल्यूज़ जो जो है हम इसकी हम डाल दे रहे हैं यहाँ पे जो जो है। अब देखिए हमारा जो मूलधन है वो हमने स्मॉल पी माना हुआ है, दर जो है हमने आर परसेंट माना हुआ है, समय हमारा दिया हुआ है दस बटा सौ बराबर, और जो हमारा साधारण ब्याज निकला हुआ है वो निकला हुआ है टू पी, तो हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं टू पी। ठीक है, अब हमें देखिए इसमें सवाल में हमें निकालना है दर। ठीक है, तो आर को हमको अब अकेला करना है, तो वहाँ फिर से हम क्रॉस मल्टीप्लाई का नियम अपनाएंगे। ठीक है, are is equal to ये सौ ऊपर जाके गुणा हो जाएगा, टू पी गुणे हंड्रेड बाई, और ये जो चीज़ें हैं पी और दस नीचे की तरफ आ जाएंगे। ठीक है, पी गुणे दस। अब देखिए यहाँ पी से पी कट गया, ठीक है, और ये जीरो से ये जीरो कट गया, तो कितना आया आपका दर, बीस परसेंट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है बच्चों, यदि एक रुपये पर एक माह का साधारण ब्याज एक पैसा है तो वार्षिक दर प्रतिशत कितना होगा। तो यहाँ देखिए सवाल में बच्चों मूलधन हमारा जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो दिया हुआ है एक रुपये, दर यहाँ नहीं दिया हुआ है तो हमने मान लिया स्मॉल are, समय जो दिया हुआ एक माह, फिर से मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा जो समय होता है हमेशा वर्ष में होता है, इसे हम वर्ष में बदल लेते हैं। कैसे बदलेगा, बारह से अगर हम भाग कर देंगे तो ये वर्ष में बदल जाएगा। ठीक है, तो इतना वर्ष हो गया। और साधारण ब्याज बराबर एक पैसा, तो जो साधारण ब्याज हमेशा हम देख रहे हैं, जो भी सवाल लिया हमने रुपए में लिया है, तो इसको हम रुपए में बदलेंगे। तो रुपए में कैसे बदलेगा बच्चों पैसा, क्योंकि एक रुपये में सौ पैसे होते हैं, तो एक बटा अगर सौ से हम भाग कर देंगे तो ये रुपए में बदल जाएगा, तो एक बटा सौ रुपया हो गया साधारण ब्याज हमारा। ठीक है, अब हमारा फॉर्मूला आपको पता है बच्चों, साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, ऐसा ही बराबर होता है हमारा P R T by hundred. ठीक है, तो इसको हम उल पलट के लिख दे रहे हैं फिर से, P R T by hundred equal to S I. ये बच्चों हमेशा याद रखिएगा कि एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, हर एक का अलग अलग नहीं या-, याद रखना है कि आर बराबर दर बराबर, दर बराबर ये होगा, समय बराबर ये होगा, मूलधन बराबर ये होगा। अब बस आप क्रॉस मल्टीप्लाई का अगर आप नियम से एक हुए हैं तो आप सब सवालों को कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम सबकी वैल्यू डाल दे रहे हैं बच्चों। यहाँ पर आपका मूलधन है एक रुपये, हमें दर निकालना है, समय जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है एक बटे बारह, तो ये जो बारह है बच्चों आ जाएगा नीचे, सौ के साथ गुणा हो जाएगा। ठीक है, और आपका साधारण ब्याज दिया हुआ है एक बटा सौ। अब हमें दर निकालना है तो आर बराबर क्या होगा बच्चों, देखिए ध्यान से, क्रॉस मल्टीप्लाई हम लोग कर रहे हैं, ये वाली चीज़ें ऊपर चली जाएंगी। बारह गुणे सौ, ये एक नीचे आएगा, एक नीचे आके सौ से गुणा होगा तो उतनी ही संख्या होगी। इसको हम काट दे रहे हैं बच्चों। क्या बच्चों उत्तर है। उम्मीद है बच्चों ये पूरा वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। किसी भी क्वेश्चन में आपको अगर दिक्कत हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कीजिए, मैं इस क्वेश्चंस को फिर से दोबारा समझाने की कोशिश करूँगा। Thank you बच्चों।